हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको google adsense approval अपनी वेबसाइट पे लेना है। दोस्तों मैं आपको आज तीन टिप्स बताने वाला हूं, जिन टिप्स को फॉलो करके आप इजीली, बहुत ही इजीली google adsense approval अपनी वेबसाइट पे ले सकते हो। मैं इस वीडियो में आपको ये नहीं बताऊंगा कि आपका डोमेन जो है वो सिक्स मंथ ओल्ड रहना चाहिए या फिर जो पेजेस हैं privacy policy, contact us, disclaimer ये बनाने हैं, यूनिक कंटेंट लिखिए, क्योंकि इस तरह की वीडियोस यूट्यूब पे बहुत सारी ऑलरेडी डली हुई हैं, तो वही अगर मैं बताऊं तो उसका कोई मतलब नहीं रहेगा। मैं ये नहीं कह रहा आपको कि वो चीज़ें गलत हैं, बिल्कुल वो चीज़ें सही हैं, वो चीज़ें आपको फॉलो करनी है, उसके बाद ही आपको google adsense approval मिलता है। लेकिन आजकल जो प्रॉब्लम हो रही है काफ़ी लोगों के साथ वो ये हो रही है कि सारी चीज़ें फॉलो करने के बाद भी हमारा adsense एप्लीकेशन कई बार रिजेक्ट हो जाता है, यूनिक कंटेंट लिखने के बाद भी हमारा adsense एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है। या फिर प्रॉब्लम उनको आती है जो बहुत सारी वेबसाइट्स बना के सेल करना चाहते हैं। जिस तरीके से मेरी मेरी देखेंगे आप, मैं काफ़ी सारी google adsense अप्रूव्ड वेबसाइट बना के सेल करता हूँ। हमारा प्लेटफॉर्म है फ्लिपिंग ट्रेडर्स डॉट कॉम, जहाँ पे वेबसाइट्स बाय और सेल होती हैं। आपको भी अगर कोई वेबसाइट बाय करनी हो तो वहाँ पे जाके बाय कर सकते हो, सेल करनी हो तो जाके लिस्ट कर सकते हो। तो दोस्तों फ्लिपिंग ट्रेडर्स पे हम लोग वेबसाइट बाय सेल करती हैं करते हैं, जिसके लिए हमें बहुत सारी वेबसाइट जो है बनानी पड़ती है। हम एक टीम में काम करते हैं और हम लोग हम सभी मिलके google adsense के अप्रूवल लेते हैं डिफरेंट वेबसाइट पे और उन वेबसाइट्स को सेल भी करते हैं। तो हम लोग कैसे इतने ज़्यादा अप्रूवल ले लेते हैं, अभी भी आप फ्लिपिंग ट्रेडर्स पे जाएंगे तो मेरी ऑलमोस्ट सेवेंटी टू एटी वेबसाइट जो है लिस्ट है, जिसमें से ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव adsense अप्रूव्ड होंगी। तो इस तरीके से आप भी मल्टीपल वेबसाइट पे google adsense का अप्रूवल ले सकते हो। किस तरीके से, चलिए मैं बताता हूँ। ऑलरेडी दोस्तों मैंने बता दिया कि वो पुराने पॉइंट्स की मैं बात नहीं करूंगा, वो आपको फॉलो करने ही है, पेजेस आपको बनाने हैं, कंटेंट आपको यूनिक लिखना है और ऑटोमेशन पे अगर कंटेंट आप चलाते हो तो उस पर भी चांसेस हैं कि आपको अप्रूवल मिल जाएगा। चलिए समझते हैं कैसे। तो दोस्तों जो मेरा फर्स्ट पॉइंट है वो है निश। आपको दोस्तों निश जो लेनी है वो थोड़ी सी यूनिक लेनी है। ज़्यादातर मैं देखता हूँ जिन लोगों को वेबसाइट सेल करनी है, अगर आपको सेल करने के लिए पर्पस, अगर आपको अपने यूज़ के लिए लेनी है, आपको अपने यूज़ के लिए वेबसाइट बनानी है, तो जो आपकी निश है आप उस पर ही बनाइए। जिस जिस कैटेगरी में आपको ब्लॉगिंग करनी है आप उस पर ही वेबसाइट बनाइए। लेकिन अगर आपको सेल पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, आपको वेबसाइट बनानी है, adsense approval लेना है और सेल कर देना है, तो यूनिक निश लीजिए। इसमें आपके चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं अप्रूवल के। जैसे मैं देखता हूँ कि बहुत लोग जो हैं घुमा फिरा के उसी कैटेगरीज पे, या तो फिर टैक्स से रिलेटेड होगा या फिर डिजिटल मार्केटिंग से, आप adsense के ऊपर लिख रहे हो, आप ब्लॉगिंग के ऊपर ही लिख रहे हो, आप गैजेट्स के ऊपर लिख रहे हो। तो ये जो बहुत कॉमन कैटेगरीज हैं इन पे बहुत सारे ब्लॉग जो हैं, बहुत सारा कंटेंट जो है वो गूगल पे ऑलरेडी अवेलेबल है, तो इस पर आपकी अप्रूवल की चांसेस कम होती हैं। फॉर एग्जांपल कि बहुत लोगों ने ऑलरेडी लिखा हुआ है how to make backlinks, एक एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए लेते हैं कि how to make backlinks. इस पर बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी लिखा हुआ है कि आप ऐसे जाइए, ऐसे ऐसे बैकलिंक बनाइए, और उसी तरीके का आर्टिकल चाहे आप खुद अपने हाथों से लिखते हैं, आपने यूनिक लिखा, बट क्योंकि वो बहुत सारी वेबसाइट्स पे ऑलरेडी है तो आपका आर्टिकल यूनिक लिखने का कोई भी सेंस नहीं बनता है। यहाँ पे आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर आपके आर्टिकल में कुछ नया आइडिया नहीं है, कुछ यूनिक नहीं है, तो आपका आर्टिकल यूनिक लिखने का यहाँ पे कोई भी फ़ायदा नहीं है। मेरे कहने का मतलब दोस्तों, आप नई निश पे वेबसाइट बनाइए, जैसे कि एनएफटी, क्रिप्टो हो गया, ब्लॉकचेन हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स कार हो गई, इन तरीके की निश देके जिन पे आर्टिकल कम है, गूगल पे इंफॉर्मेशन जो है कम है, इससे रिलेटेड अगर आप वेबसाइट बनाते हो और अपनी वेबसाइट पे 20 से 25 यूनिक आर्टिकल आप 1000 वर्ड्स के लिख देते हो तो डेफिनेटली आपको google adsense approval मिल जाएगा। बात करते हैं ऑटोमेशन की। अगर आप डब्ल्यू पी ऑटोमेटिक जैसी प्लगइन से अगर ऑटोमेशन पे वेबसाइट लेके चला के अप्रूवल लेना चाहते हो तो उस पर भी दोस्तों अप्रूवल मिलता है। काफ़ी सारी वेबसाइट पे हमें मिलता है, बहुत लोगों को भी मिला है, लेकिन चांसेस थोड़ी सी कम होती हैं। अगर यूनिक कंटेंट अगर आप एक डिफरेंट निश पे बना रहे हो तो डेफिनेटली अप्रूवल मिलेगा, और अगर मॉडिफाइड ये डब्ल्यू पी ऑटोमेटिक वगैरह से ले रहे हो ऑटोमेटिक कंटेंट तो उस पर भी अप्रूवल मिलेगा। ये हो सकता है कि एक दो बार रिजेक्ट हो, थर्ड टाइम में मिलेगा, थर्ड टाइम में रिजेक्ट हुआ तो फोर्थ टाइम, लेकिन मिलेगा ज़रूर। तो अगर आ, ऐसा कुछ आप यूज़ कर रहे हो तो वो भी ऑटोमेशन पे भी कर सकते हो, और यूनिक लिखना चाहो तो डिफरेंट निशेस पे लिखिए, नई निशेस पे लिखिए जिस पे जो है कंटेंट कम है गूगल के पास। जो सेकंड पॉइंट है दोस्तों यहाँ पर वो है कंटेंट लिंकिंग। आपको कंटेंट को लिंक करना है। लिंकिंग से मेरा मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आपने अपनी एक वेबसाइट बनाई और आपका जो है निश है वो है google adsense. google adsense के ऊपर ही आप आर्टिकल लिख रहे हो, तो आपका फर्स्ट टॉपिक ये हो सकता है how to create a Google AdSense account. Second topic आपका हो सकता है how to get Google AdSense approval. Third ये हो सकता है how to add bank in, how to add payment option in Google AdSense account, how to verify your Google AdSense account. इस तरीके से आपको उसी निश के अंदर आर्टिकल लिखने और एक आर्टिकल से दूसरे आर्टिकल को इंटरनल लिंकिंग करना है। इससे आपका एसईओ भी बढ़ेगा, ट्रैफिक भी आएगी वेबसाइट पे। और अगर आप एक एक ही सेपरेट निश में आर्टिकल लिख रहे हो, अब ऐसा नहीं कि मैंने एक लिख दिया google adsense approval का, दूसरा मैं लिख रहा हूँ बेस्ट लैपटॉप का, अप्रूवल नहीं मिलेगा ऐसी बात नहीं है। आप एक ब्लॉग पे मल्टीपल निश ले सकते हो और अप्रूवल भी मिलेगा, लेकिन जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ उससे आपको जल्दी मिलेगा और काफ़ी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे अप्रूवल के अगर आप किसी सेपरेट निश में जाते हो और उसी के आर्टिकल को लिंक करते हो, उसी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करते हो। थर्ड जो दोस्तों यहाँ पे है वो है ट्रैफिक। अगर आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाती है दोस्तों तो फिर किसी भी तरह की आपकी वेबसाइट हो डेफिनेटली यहाँ पे google adsense का अप्रूवल मिल जाएगा। मैं अपने एक्सपीरियंस से बता दूं कि मूवीज़ वाली वेबसाइट पे भी मैंने अप्रूवल लिया है, रिंगटोन वाली वेबसाइट भी रिसेंटली I S I mini ringtone आप खोल के देख सकते हो, रिंगटोन वाली वेबसाइट पे भी अप्रूवल सिर्फ 24 घंटे में, 24 आवर्स में अप्रूव हुआ। लेकिन यहाँ पर यह था कि ट्रैफिक उसमें बहुत अच्छी थी। अगर आपकी वेबसाइट पे ऑर्गेनिक ट्रैफिक आती है, गूगल से ट्रैफिक आती है डेली के 1000 या 1500 विजिटर या अगर 500 विजिटर भी मिनिमम आते हैं तो आपको अप्रूवल सिर्फ 24 से 48 घंटे में मिल जाएगा। नो मैटर आपकी वेबसाइट किस निश पे है, चाहे वो टेक निश पे ही हो, पुराने निश पे हो, चाहे फिर नए निश पे हो या फिर ऑटोमेशन पे हो। अगर आपके पास ऑर्गेनिक ट्रैफिक आती है दोस्तों तो डेफिनेटली आपको अप्रूवल जो है मिल जाएगा। अब ऑर्गेनिक ट्रैफिक आपको बाय नहीं करनी है फाइवर वगैरह पे जाके, क्योंकि वो सबसे आपको कुछ नहीं बेनिफिट मिलेगा। आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक खुद से लानी है, जो आर्टिकल आपकी वेबसाइट पे होंगे उनको एसईओ ऑप्टिमाइज करके आपको ट्रैफिक लानी है। ट्रैफिक लाने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप गूगल के प्रोडक्ट्स के ही यूज़ करिए। google adsense के अप्लाई करने से पहले अगर आप अपनी वेबसाइट में गूगल न्यूज़ का अप्रूवल ले लेते हो तो इससे आपकी वेबसाइट में ट्रैफिक भी आएगा, हमेशा ज़्यादा ट्रैफिक आएगा एंड अप्रूवल के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। गूगल का जो नया फीचर है वेब स्टोरीज, इसकी मदद लीजिए दोस्तों। अगर आप अपनी वेबसाइट में वेब स्टोरीज डालते हो तो अगेन ट्रैफिक बढ़ेगा और अप्रूवल के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। गूगल क्वेश्चन आपका यूज़ करिए, वहाँ पे तो आपको आर्टिकल के आइडियाज़ भी मिलते हैं। और अगर मैं एक रिसर्च बता दूँ तो डेली गूगल में तेरह हज़ार नई ऐसी क्वेरीज सर्च होती हैं, थर्टीन थाउजेंड नई क्वेरीज सर्च होती हैं जिनका आंसर गूगल के पास नहीं होता है। तो देखिए नए कीवर्ड्स की कमी नहीं है, बस आपको रिसर्च करना है। गूगल क्वेश्चन आपका सपोर्ट लीजिए दोस्तों, वहाँ पे ऐसे क्वेश्चंस क्वेश्चंस डलते हैं जिनका गूगल के पास आंसर नहीं है। फॉर एग्जांपल जो भी आपकी निश है, एक एग्जांपल के लिए मैं मानता हूँ कि एनएफटी आपकी निश है, गूगल सर्च गूगल क्वेश्चन हब में जाइए, एनएफटी सर्च करिए और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस देखिए कि वहाँ पे कौन से कौन से हैं, उनको आप अपने ब्लॉग में यूज़ करिए और अपने ब्लॉग की लिंक आपको क्वेश्चन हब में सबमिट करनी है, यहाँ से भी आपको ट्रैफिक मिलेगी। अगर ये तीनों चीज़ आप फॉलो कर लेते हो, Google news, Google question hub और वेब स्टोरीज, तो उसके बाद 101% मैं गारंटी दे सकता हूँ कि आपको google adsense का अप्रूवल मिल जाएगा। काफ़ी सारी वेबसाइट्स पे हम लोग भी यही चीज़ें यूज़ करते हैं। बस इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसा लगा वो मुझे बताना एंड नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हो नीचे कमेंट करना। इंस्टाग्राम पे भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, वेब डेवलपमेंट, इन चीज़ों से अगर आपको कोई भी रिलेटेड क्वेरी हो या सर्विस चाहिए हो तो नीचे मेरी टीम का नंबर है, वहाँ पे आप उनसे Whatsapp पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thanks for watching this video.